This is psychologist Hajra Batool and the topic of today's discussion is Convention on the Rights of Children. United Nation की तरफ से एक Convention बनाई गई जिसके अंदर children rights को डिस्कस किया गया, यानी बच्चों के हकूक़ पे बात की गई उसमें। इसके अंदर टोटल 54 आर्टिकल्स हैं और हर एक आर्टिकल एक पर्टिकुलर राइट के ऊपर बात करता है। अब ये जो Convention है ये बनी थी 1989 में और इसके बनने के एक साल के अंदर अंदर बहुत से कंट्रीज़ ने, लाइक मेजॉरिटी ऑफ कंट्रीज़ ने इस Convention को, इस एग्रीमेंट को साइन कर लिया था। और इस एग्रीमेंट को साइन करने के हिसाब से अब वो सारे कंट्रीज़ इस बात के पाबंद हैं कि इस एग्रीमेंट में जितने भी बच्चों के rights, children rights लिखे हुए हैं वो उन सबको फॉलो करना है कैसे भी। वो कंट्रीज़ की ज़िम्मेदारी है कि वो कैसे फॉलो किए जाएंगे। सो द आर्टिकल 1 सेज, अब हम बच्चों के हकूक़ के ऊपर बात कर रहे हैं तो हमें सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि बच्चा हम किसको कहेंगे, जो एक डेफिनेशन होनी चाहिए child की। तो आर्टिकल 1 जो है वो हमें child की डेफिनेशन बता रहा है। A child is a person under the age of 18. हर 18 साल की उम्र से उम्र तक या उम्र के नीचे का जो इंसान है उसको आप एक child, एक बच्चा कंसिडर करेंगे। और आगे आने वाले जितने भी हकूक़ इसमें आप इस ट्रीटी में आप डिस्कस करेंगे वो उन सब के लिए एलिजिबल होगा, वो सारे हकूक़ उसको प्रोवाइड किए जाने चाहिए। So number 2 is no discrimination. Article number 2 के हिसाब से all childrens have all these rights. जो भी आ-, आगे आर्टिकल्स में rights डिस्कस होंगे वो तमाम बच्चों के लिए बराबर हैं, नो मैटर वो बच्चे कहाँ रहते हैं, उनकी ज़बान क्या है, उनका मज़हब क्या है, वो कैसे दिखते हैं, यानी उनकी रंग और नस्ल क्या है, उनका जेंडर क्या है, कोई बच्चा डिसेबल्ड है, उनका सोशो इकोनॉमिक स्टेटस क्या है, या कुछ भी किसी भी रीज़न की वजह से कोई भी बच्चा अनफेयरली ट्रीट नहीं किया जाना चाहिए। Article number 3 is best interest of the childrens. देखें, जब, अ, आर्टिकल नंबर 3 के हिसाब से जब adults कोई डिसीजन लेते हैं तो उनको सबसे पहले सोचना चाहिए कि इस, इस डिसीजन का उनके बच्चों पे क्या असर होगा और उसके हिसाब से वो फ़ैसला लिया जाना चाहिए। वो फ़ैसले जिनका बच्चों पे बुरा असर होता है उन्हें अवॉइड करना चाहिए।
इसके दो पर्सपेक्टिव्स हो जाएंगे। अ, मेरे हिसाब से देखें, सबसे पहले तो फैमिली को जो है ना वो अवेयरनेस होनी चाहिए कि उनके जितने भी फ़ैसले हैं, आइदर वो बच्चों को के लिए हों, बच्चों को लेके हों, या फिर वो लाइक parents के अपने फ़ैसले हों या फैमिली के अपने फ़ैसले हों, उन सब का बच्चों पे कोई ना कोई असर होता है। तो आपको ये देखना है कि इन फैसलों का बच्चों पे क्या असर हो रहा है। अगर इन फैसलों का बच्चों पे बुरा असर हो रहा है तो उसका अल्टरनेट निकालें। The government should make sure children are protected and looked after by their parents or by the people when this is needed. और ये उन बच्चों के लिए भी है कि जो शेल्टर होम्स में यानी ऑर्फनेज वगैरह में रहते हैं, वहाँ पे भी ब-, जो भी डिसीजंस हो वो बच्चों की बेटरमेंट के हिसाब से होने चाहिए। उन, उन डिसीजंस का बच्चों पे कोई बुरा असर ना हो। Number 4 is making rights real. Government को ये सब, अ, पॉलिसीज़ बनानी चाहिए, ऐसे एक्शंस लेने चाहिए कि जितने भी सारे rights हैं बच्चों के वो एक्चुअली प्रैक्टिस हों। लाइक वो सिर्फ ऐसे डॉक्यूमेंटेशन में ही ना रहें, उनकी अवेयरनेस होनी चाहिए, प्रॉपर अवेयरनेस होनी चाहिए parents को कि उनके बच्चों के क्या rights हैं और उन बच्चों को भी कि उनके ये ये rights हैं, ताकि फिर वो अपने rights के लिए ख़ुद से बात कर सकें। Number 5 is family guidance as the children develop. देखिए, आर्टिकल नंबर 5 इस चीज़ को हाईलाइट करता है कि जब बच्चा, जो बच्चा है उसको अपनी फैमिली की गाइडेंस की ज़रूरत है। डेफिनेटली उसने दुनिया में कुछ भी नहीं देखा, जो भी उसकी फैमिली उसे गाइड करेगी ना जिस तरीके से, वो उसकी पर्सनैलिटी, उसकी सोच और उसका सारा माइंडसेट उसी तरीके का बनेगा। तो पर्स-, अ, फैमिली को चाहिए कि उसको प्रॉपर गाइडेंस दे, प्रॉपर तरीका, प्रॉपर पाथवे दिखाए कि आपने अपनी लाइफ को ऐसे बेटर करना है। फिर जैसे जैसे वो बच्चा ग्रो करेगा उसको कम गाइडेंस की ज़रूरत पड़ेगी। एक चीज़ जो है वो बहुत मिसअंडरस्टूड की जाती है हमारे यहाँ कि गाइडेंस और डिपेंडेंसी में फ़र्क होता है। हम बच्चों को डिपेंडेंट बनाना चाहते हैं, लाइक वो हर बात हमसे पूछ के करें, that is good, लेकिन एक टाइम तक। आप बच्चों के अंदर डिसीजन मेकिंग लेके आएँ कि कैसे वो अपना फ़ैसला ख़ुद से ले सकते हैं और एक अच्छा और बेहतर फ़ैसला ले सकते हैं। Number 6, life survival and development. हर बच्चे का बुनियादी हक है कि वो ज़िंदा रहे, उसको उसकी life survival को प्रोटेक्ट किया जाए और उसकी development बेहतर से बेहतर हो सके। ये जो है वो आर्टिकल इस चीज़ को हाईलाइट करता है कि, अ, जो हमारी स्टेट में जो, अ, बिलो एवरेज और, अ, यूँ कहने के जिनका सोशल इकोनॉमिक स्टेटस अच्छा नहीं है, वो लोग या उनके बच्चे भी उनका life survival हो और उनकी development बेस्ट से बेस्ट पॉसिबल हो, जितनी बेस्ट हो सकती है उतनी हो।
Number seven is name and nationality. ये बच्चे का बुनियादी हक है कि जब वो पैदा हो तो उसको एक नाम दिया जाए और उस नाम को उस जिस कंट्री में वो पैदा हुआ है उसमें रजिस्टर भी कराया जाए ताकि उस कंट्री में उसका एक रिकॉर्ड हो, ठीक है, और उस कंट्री की ये ज़िम्मेदारी है कि वो उस रिकॉर्ड को प्रोटेक्ट करके रखे। उसके बाद है number eight, article number eight is identity. आपकी यूनिक आइडेंटिटी। हर बच्चे का हक है कि उसकी एक यूनिक आइडेंटिटी हो, एक ऑफिशियल रिकॉर्ड हो जिसके अंदर हो उसका नाम हो, उसकी नेशनैलिटी हो, उसकी फैमिली रिलेशंस हो। ये सेम इज़ लाइक हमारा जो नेशनल आईडी कार्ड हमें मिलता है हमारी गवर्नमेंट की तरफ से, उसमें हमारा नाम होता है, हमारी फैमिली ब्लड रिलेशन होते हैं और हमारी नेशनैलिटी होती है कि हम फ़लाँ कंट्री के सिटीज़न हैं, और प्लस हमेरा हमारा एक यूनिक आइडेंटिटी नंबर होता है, वो जो सिर्फ हमारा होता है, हमारे अलावा किसी और को अलॉट नहीं किया जाता। ये आईडी आइडेंटिटी जो है वो इस राइट में ये भी बात हो रही है कि ये आइडेंटिटी जो है वो कोई भी उस बच्चे से छीन नहीं सकता, और फॉर सपोज़ अगर ऐसा कुछ होता है उस बच्चे के साथ तो ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि उस बच्चे को उसकी आइडेंटिटी वापस ला के दें। Number nine, keeping families together. ये बच्चे का बुनियादी हक है कि वो अपने दोनों parents के साथ रहे, लाइक अपने फादर और मदर दोनों के साथ रहे। हाँ, अगर किसी कंडीशन में parents जो हैं वो सेपरेटेड हैं तो फिर भी उस बच्चे का हक है कि जैसे फॉर एग्जांपल वो मदर के पास रह रहे हैं तो उसका ये हक है कि वो अपने फादर से कांटेक्ट में रहे। ऐसा ना हो कि भाई बड़े होने तक उस बच्चे को पता ही ना हो कि मेरे फादर कौन हैं, क्या करते हैं या कुछ भी। ये सा, ये चीज़ जो है वो बच्चे पे एक बहुत बुरा असर डालती है उसकी development पे। लेकिन इसमें एक और कंडीशन भी डिस्कस की गई है कि अगर जो है वो दूसरा जो parents है वो बच्चे को हार्म करना चाहता है या किसी तरीके का नुकसान पहुंचा रहा है, इस वजह से parents सेपरेटेड हुए हैं या नुकसान पहुंचा सकता है, तो फिर ऐसा है कि दूसरा पेरेंट अगर बच्चे को उन parents से अलग रखना चाहे तो इसमें कोई मसला नहीं है। Number ten is contact with parents across the countries. जो बच्चे, अगर बच्चे जो हैं, कुछ बच्चे ऐसे हैं कि वो अपने parents से दूर रह रहे हैं, parents किसी और कंट्री में रह रहे हैं, बच्चे किसी और कंट्रीज़ में रह रहे हैं, ऐसा तब होता है जब लाइक यहाँ parents स्टडी के लिए या वर्क के लिए किसी और कंट्री में हैं और बच्चे जो हैं वो अपनी ग्रैंड parents के साथ किसी और कंट्रीज़ में हैं, तो दोनों governments को ऐसी पॉलिसीज़ बनानी चाहिए कि parents और बच्चे एक दूसरे को विज़िट कर सकें, कांटेक्ट में रहें और साथ में रह सकें।
Number 11 is protection from kidnapping. Government को ऐसी पॉलिसीज़ बनानी चाहिए कि बच्चे किडनैप ना हों, लाइक कोई भी उनको किडनैप ना कर ले। और दूसरी इस जो है वो आर्टिकल में एक बात जो डिस्कस हुई है वो ये है कि इसके अंदर एक और कंडीशन हुई, डिस्कस हुई, वो जो पेरेंट्स से रिलेटेड, वो ये कि गवर्नमेंट को इसके अगेंस्ट भी पॉलिसीज़ बनानी चाहिए कि ऐसा ना हो कि एक पेरेंट आफ्टर सेपरेशन, एक पेरेंट जो है वो दूसरे पेरेंट के बिना कंसर्न के ही या बिना इजाज़त लिए ही अपने बच्चे को दूसरे कंट्री में लेके चला जाए। ये भी राइट की वायलेशन होगी, तो गवर्नमेंट को इसके अगेंस्ट भी काम करना चाहिए। Number 12 is respect of children's view. ये बहुत सेंसिटिव सा टॉपिक है, I guess हमारे यहाँ इस पे इतनी बात नहीं की जाती। वही देखें, ये बच्चों का बुनियादी हक है कि वो अपना ओपिनियन दे सकें फ्रीली किसी भी इशू पे जो उन्हें अफेक्ट कर रहा है। डेफिनेटली वो सही तरीके से उस टाइम नहीं बता रहे पा, बता पा रहे होंगे कि हमें इस चीज़ से मसला है, लेकिन हाँ वो एक ट्रिगर फैक्टर ज़रूर दे रहे होंगे किसी चीज़ से इरिटेट हो के। तो एडल्ट्स को उनको सुनना चाहिए और बच्चों की बातों को सीरियसली लेना चाहिए। जो अक्सर हम बच्चों की बातों को मजाक में लेके छोड़ देते हैं ना, ऐसा नहीं करना चाहिए। ये बच्चे के राइट की वायलेशन होगी कि आप उसकी बात ना सुने, मे बी वो किसी मसले में हो। ये थे 12 rights. आगे के rights जो हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कर दिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दिएगा ताकि आप आने वाली वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.